नमस्कार दोस्तों मैं राहूल चाहून आईगरी निर्या से आज 16 नमबर दोज़ ज़िए इसको इस वीडियो के माद हमसे देश में कैसे रह सकते हैं चीनी वजार कितना उतपादन हुआ कितना उतपादन पहुंच सकता है इस जमाने क्या आप ले दिये उन सब की जनकरी इस समय पर आपको अपडेट मिलता रहे इस वीडियो को बनाने का मकसद के अगल आपको जानकारी देना है करपया कारे अपने विवेक से करें आई बात करते हैं कि इस साल और बीते साल चीनी का क्या उतपादना नमांग दिया था पिछले साल अगर इसमा क्याक्रे हम देखते ह हैं तो पिछले साल पूरे भारत में 22 सीजन के दुरान 369 लाक्टन चीनी का उतपादन हुआ था जिसमें से करीब 41 लाक्टन इतनोल में कंवर्ट हुई तो कुल जो खपत के लिए जो उतपाद रहां 328 लाक्टन बताया गया और जो अगरस्त में जो आपड़े दिये हैं इ जालो सीजन के लिए वो 362 लाक्टन के आसपास दे हैं और जिसमें से 45 लाक्टन चीनी इतनोल में कंवर्ट होगी यानि जो खपत के लिए है 316 लाक्टन का स्टॉक का उतपादन पहुंच सकता है इस साल गनिक की विजए एरिया जो है वो लास्ट यह से बड़ा है लेकिन करनाटक में महरास्ट में मौसम प्रतिकूल होने से बारिष ना पढ़ने से फसल को नुप्सान पहुंचा है और फसल का जो रिकास है वो सही से नहीं हो पाया जिसके करण एरिया बढ़ने के बाव आपारतम में में कमियाती दिखाई ज़री है दूसरी एक और कॉइंट है कि सरकार बोरा इथन रखवादल्म पर दीजा रहे अचाएं सब्सक्राइटी से भी छी महीं मिलें इतना रखवार लोग बनावाय दिक उसरों के नजरा रहे हैं क्योंकि उन्हें इतनों की अच्छी कीम्ते मिल रही हैं और साथ ही उस इतनों के द्वारा मिलें किसानों को गर्ना बगाया समय पर देपा रही है तो इस साल चीजिक उत्पादम में हमें भी लगता है कि ग्रवाट आ सकती है और उत्पादम 310 लाग टन में समढ़ सकता है अगर आप देखें तो चालू सीजिन में 15 नवंबर तक 12.75 लाग टन चीजिक उत्पादम हो चुका है जो पिछले वर्ष इसी अवदी के दौरान 20.02 लाग टन था यानि चीजिक उत्पादम गतावर्ष के मुकाबले 7.45 लाग टन कम हुआ है उत्तरप्रदेश में चीजिक उत्पादम पिछले वर्ष इससे 20,000 टन गटकर 3.4 लाग टन महरास्ट में 6.2 लाग टन गटकर 2.4 लाग टन करनाटक में 1.8 लाग टन गटकर 4.3 लाग टन बताया गया है अन्य रज्जों में यहां चीजिक उत्पादम बहुत कम होता है वहां भी अभी पूरी तरह से उत्पादम गन्ना की परह शुरू नहीं हो पाई तो इससे बजारों पर क्या असर पड़ेगा अब उसकी जन करीद देना चाहूंगा इस अब देखे लेंगे कि पिछले दो-तिन मेनों से सरकार में बुक्ता मंत्रालने ने दो-दो लॉट में चीनी कोटा जारी किया है इस बार भी इस तरह से कोटा जारी किया है और कुल कोटा त्रीस लाक्तन रहा है और जो पहले ट्रांस में पहले खेप में जो कोटा दिया था उसका जो बिकरी है वो मिलें पहले से कर चुकी है क्योंकि तिवारी बांगती और अभी जो एक्स्ट्रा अर्ट लाक्टन कर दिया है यह खपत को हम देखते हैं तो उससे कम बताए गया माम जो है वो चीनी की लगतार बनी हुई है छीनी बज़ार में तेज है का महौल बना है चीनी की किंते चल रही है आगे क्या ख़ोगा वह भर मैं बताना चाहूंगा अगर तो कोई बलूबात नहीं कि तीसरा कोटा भी इस मेहीन जारी किया सके यह एंदिसम्ब्स ओंपर महीने का फोटा पहले से ही खोश्चत किया या सके जैसा पहले भी किया है तो कुल्मला कर चीनि में मुनाफ़भास भिक्डी करते रहें और जैसे जैसे चीनि का उत्पादम पी सकता है तो समय समय पर मनाववास विक्रिया करते रहें ग्रावट की कोई बात नहीं है चीनी की किम्तों में ग्रावट की अशंक्या बहुत कम है एक्सपोर्ट भी बैन है और इसमा करें अगर आखड़ों की बात करें तो जो दूसरों पूचेतर लाक्टन की कपत को मिलाएं और 317 लाक्टन के उत्पादन का नमा लगाता है तो सीजन के अंत में चालू सीजन के अंत में 42 लाक्टन चीनी का सर्प्ला स्टॉक मौझूद रहेगा और जिस अभी देखना होगा है कि उत्पादन के सपकार रहता है विबिन राज्यों में उसी के साब से चीनी एक्सपो चीनी की भारी कमी है आई सी कच्छी चीनी वादय बज़ार अब तक क्यों उच्छी तरमस्तर पर पहुंचा है ब्राजियल में मिलें चीनी की जगें इतनौल की उत्पादन में ज्यादा उत्सुक नजरा रहे है तो कुल मिलाकर विष्मी चीनी की उपलबट तक घटी रहे स्टॉकिनिंग से परेश करें और ट्रेडिंग करते रहें बन्ने बाद